हेलो किड्स, आपका हमारे चैनल kids English guru में आज फिर से स्वागत है। आज हम आपको prepositions of time and place के बारे में बताने जा रहे हैं। ये प्रेपोजिशन है in, on and at. इनका यूज़ टाइम और प्लेस में कैसे होता है ये हम आपको बताएंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको टाइम में बताते हैं इनका। टाइम में इनका यूज़ ऐसे होता है, देखिए IN the morning, जैसे सुबह में, IN the afternoon दिन में, और IN 1980 1980 में, और IN the seventeen century सत्रहवीं शताब्दी में। एक और एग्जांपल देखिए, IN the next century अगली शताब्दी में। तो इनका यूज़ हमेशा में के तौर पर जब आप यूज़ करते हैं तब होता है। अब नेक्स्ट आप देखिए ON. ON ka use होता है जैसे ON मंडे, मंडे को, ON सैटरडे, सैटरडे को, ON जून थर्ड, जून तीन को। एक एग्जांपल देखिए, on first October 2013 यानी एक अक्टूबर 2013 को, on Christmas day, Christmas day को। अब है हमारा at. At ka use होता है जब आप कोई पर्टिकुलर टाइम बताते हैं या वक्त बताते हैं, जैसे कि at nine A M, at eight o'clock, at six P M, at night और एट नून या मिड डे। जब आप वक्त या टाइम बता रहे हैं पर्टिकुलर, तब at का यूज़ होता है। अब एक मैं आपको सेंटेंस बना के दिखाता हूँ इन तीनों का यूज़ में। In the morning on Monday, यानी सुबह में मंडे को, एट नाइन ए एम, नौ बजे, I will go to Delhi. इस सेंटेंसेस का जो मतलब है किड्स वो है कि सोमवार को सुबह में नौ बजे मैं दिल्ली जाऊंगा, ये इसका मतलब है। अब आप देखिए प्लेस में कैसे इनका यूज़ किया जाता है, जैसे कि IN इंग्लैंड, इंग्लैंड में, IN China town, China town में, IN अ कार, कार में, IN अ ट्रैफिक जैम यानी ट्रैफिक जैम में, IN Time Square, Time Square में। मतलब कोई आप जगह के बारे में बात कर रहे हैं तो आप इनका यूज़ करेंगे। अब आपको मैं बताता हूँ ON का आप कैसे यूज़ करेंगे। ON ka use होता है on a bus, on a plane, on a horse, plane के ऊपर है, हॉर्स के ऊपर, ON the phone, phone के ऊपर आप बात कर रहे हैं, फ़ोन पे बात कर रहे हैं, ON the internet, internet चला रहे हैं आप, तो वहाँ पर ON ka use होता है। अब प्लेस में जब आप at का यूज़ करते हैं तो वो पर्टिकुलर आपको एक जगह बताता है, जैसे कि कोई नाम से फेमस होती है, जैसे at six seventy five State Street, at the bus stop, at the door, at the top of page, at someone's house. तो at का यूज़ इस तरीके से किया जाता है प्लेसेस में।
तो IN, on और at का यूज़ आपको कैसे करना है, इसमें आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। फ्यू एग्जांपल्स मैंने आपको इस वीडियोस में दिए हैं, आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं इनका। तो आज की वीडियो काफ़ी छोटी है, लेकिन वीडियो में आपको प्रेपोजिशंस के बारे में बताया गया है। और भी कई तरह के प्रेपोजिशन होते हैं, उसके साथ मैं आपको नई वीडियोस ला के दूंगा। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल kids English guru को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही आप बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.